नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे winolap max eye drop के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Winolap max eye drop Sun pharmaceuticals द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिसके एक बोतल में 2.5 ml solution होता है और इसके एक बोतल की कीमत है 285 रुपीज़। इस मेडिसिन का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो है Olopatadine 7 मिलीग्राम पर एमएल। बात करेंगे इसके Uses के, यानी किस मेडिकल कंडीशंस में इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये एक प्रकार की एंटी हिस्टामिन कैटेगरी की आई ड्रॉप है। ये eye drop seasonal allergic conjunctivitis, यानी अगर आपको आँख आ गई हो तो उसके सिम्टम्स को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Conjunctivitis के दौरान आपके आँखों में इन्फेक्शन, इचिंग, रेडनेस, स्वेलिंग यानी सूजन देखने को मिल सकता है। तो इस आई ड्रॉप के इस्तेमाल से conjunctivitis को ठीक किया जाता है। इसके अलावा अगर आपके आँखों में धूल मिट्टी या पोलेंस के कारण इन्फेक्शन हो गया हो तो भी आप इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करेंगे इसके Dose के। वैसे तो आप इस आई ड्रॉप को अपनी दोनों आँखों में एक एक बूंद डाल सकते हैं दिन में दो बार, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपके कंडीशन के अकॉर्डिंग आपका Dose वेरी कर सकता है। तो आपके डॉक्टर ने आपको जिस प्रकार इसका Dose रिकमेंड किया है आप वही फॉलो करें। ये आई ड्रॉप लेने के कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे कि आपके आंखों में दर्द हो सकता है, आपके आईज़ ड्राई हो सकते हैं, आपके आंखों में कुछ सेंसेशंस हो सकते हैं, आपको हेडेक हो सकती है, आपके नोज़ ड्राई हो सकते हैं, आपके टेस्ट चेंज हो सकते हैं। तो ये सारे ही Side Effects इतने सीरियस नहीं होते हैं, बहुत ही टेम्परेरी हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि इनमें से कोई भी Side Effects आपको परेशान कर रहा है तो आप अपने डॉक्टर को इन्फॉर्म ज़रूर करें। बात करेंगे कुछ प्रिकॉशंस के। तो अगर आप अपनी आंखों में कॉन्टैक्ट लेंस पहनते हैं तो आप पहले अपने लेंस को निकाल लें, उसके बाद ही इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल करें और आंखों में आई ड्रॉप्स डालने के 10 मिनट के बाद ही कॉन्टैक्ट लेंस को पहनें। अगर आप winolap max eye drop के अलावा कोई और भी आई ड्रॉप्स इस्तेमाल करते हैं तो दोनों आई ड्रॉप्स के बीच का गैप कम से कम 5 मिनट का रखें। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या फिर अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर के एडवाइस के बिना इस आई ड्रॉप का इस्तेमाल ना करें। ये eye drop breast feeding mothers यानी दूध पिलाती महिलाओं के लिए एडवाइस नहीं किया जाता, तो आप इस बात का ध्यान रखें। ये दवा 3 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है, तो आप इस बात का ध्यान रखें।
इस आई ड्रॉप के बोतल को ओपन करने के बाद आप इसके टिप को हाथों से टच ना करें। इस आई ड्रॉप के बोतल को ओपन करने के बाद आपको एक महीने के अंदर ही इस आई ड्रॉप को इस्तेमाल करना होता है। एक महीने के बाद आप इस आई ड्रॉप को इस्तेमाल ना करें। तो ये था दोस्तों आज winolap max eye drop के बारे में। इसके रिगार्डिंग अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।